ये जो एडजस्टमेंट्स की बात हमने की है, लेट से एक छोटा सा सवाल करके देखते हैं कि एडजस्टमेंट कैसे करना है। S Limited sold goods to its holding company H Limited. अच्छा, ये ज़रूरी नहीं है कि एस ही बेचेगा, एच भी तो बेच सकता है। तो जो भी बेच रहा है, इम्पॉर्टेंट थिंग कि उसने, जिसने बेचा है उसने प्रॉफिट रिकॉर्ड किया है। देखिए ना, सेल पर बेच रहा है ना, तो सेल जो करेगा उसके पास प्रॉफिट होगा ना, जो ख़रीद रहा है उसकी तो वो कॉस्ट होगी। तो इस केस में सब्सिडरी ने बेचा है। अच्छा, अगर सब्सिडरी अगर बेचती है और उसके प्रॉफिट को आप कम करते हैं because of adjustment, unrealised profit जो है, जो स्टॉक में पड़ा हुआ है, तो इससे जो आपका माइनॉरिटी इंटरेस्ट होल्डर्स हैं, ये नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट होल्डर्स हैं, उनका प्रॉफिट कम हो रहा होता है। तो ये बहरहाल अपनी जगह, लेकिन ये एडजस्टमेंट देख लें पहले। The goods originally cost 20 million and they were sold to H at a markup of 25%. 20 million का 25% 5 मिलियन बनता है, तो सेल्स बनेगी आपकी 25 मिलियन। अगर तो ये बिक जाता है माल, स्टॉक में कुछ नहीं रहता, तो फिर तो कोई एडजस्टमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिर्फ कैंसिलेशन क्या करनी पड़ेगी कि ए, एस और एच की बैलेंस इनकम स्टेटमेंट में कॉस्ट और सेल्स कम हो जाएगी। लेकिन अगर स्टॉक में कोई चीज़ पड़ी रह जाती है तो ऑब्वियसली जिसके पास वो स्टॉक पड़ा हुआ है उसके पास वो सेल प्राइस पर है, उसमें प्रॉफिट का एक हिस्सा है, तो वो प्रॉफिट जो है क्योंकि अभी बिका नहीं है माल, तो इसलिए वो कहलाता है अनरियलाइज्ड प्रॉफिट। और जो भी अनरियलाइज्ड प्रॉफिट होगा उसकी बुक्स में एडजस्ट होगा जिसमें स्टॉक पड़ा हुआ है, जिसके पास स्टॉक पड़ा हुआ है। तो जिसके पास स्टॉक है वो अपनी बुक्स में उसको निकालेगा। Let's see the answer. Unrealized profit and intercompany sales. Original cost 20 million at 25% markup, which is 5 million. Sale value is 25 million. So there is a profit of 5 million. Since 30% goods are still unsold, therefore 30% of profit is unrealized. So 1.5 million का जो profit है वो realized नहीं है, और इसको आपने group sales and cost will be reduced by 25 million, and this unrealized profit of 1.5 million will be reduced from the inventory and added to the cost of goods sold or reduce it from the group gross profit. यानी हमने जैसे कहा था कि या तो आप इसको कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में ऐड करके प्रॉफिट को कम कर लें, या फिर इसको अलग से ग्रॉस प्रॉफिट में माइनस करके दिखा दें। दोनों एक्सेप्टेबल हैं, लेकिन यूजुअली ये कॉस्ट में ऐड कर लिया जाता है।
Unrealised profit are three ways to adjust. ये भी एक डिबेट थी कि जी ये अनरियलाइज प्रॉफिट किसकी बुक से माइनस हो, सेलर की बुक से, बायर की बुक से, या सिंपली कंसोलिडेटेड अकाउंट से होना चाहिए। स्टैंडर्ड ने यहाँ क्लियर कर दिया है कि जी आप सेलर की बुक्स में एडजस्ट करें। तो इस केस में देखें, एक ट्रीटमेंट तो ये भी हो सकता है only in the parent company's profit. भाई बिक तो जाना है ना अल्टीमेटली, जो आपने ख़रीदा है तो क्यों ख़रीदा, बेचने के लिए ख़रीदा ना, तो अल्टीमेटली बिक जाएगा, तो फिर इसमें एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत है सच नहीं है। अगर करना ही है तो होल्डिंग कंपनी जो कंसोलिडेट अकाउंट बना रही है उसमें एडजस्ट कर लें। और in the sellers company profit जो रिकमेंड किया है, क्योंकि सेलर ने प्रॉफिट जनरेट किया तो वो एक का प्रॉफिट कम होगा, दूसरे का इन्वेंट्री कम हो जाएगी, लेकिन ग्रुप अकाउंट्स में एडजस्ट हो जाएगा। Only group share of unrealised profit is adjusted. ये भी इंटरेस्टिंग है कि बजाय कि आप हंड्रेड परसेंट एडजस्ट करें, बल्कि उसमें जो ग्रुप का हिस्सा है सिर्फ वो एडजस्ट करें, सारा के सारा एडजस्ट करने की ज़रूरत ऐसा सच नहीं है। Sale of non current asset at profit, ये भी एक इशू है कि अगर आप नॉन करंट एसेट्स बेच रहे हैं एक दूसरे को और वो भी आप प्रॉफिट पर बेच रहे हैं, तो ऑब्वियसली जो नॉन करंट एसेट्स है एक की बुक्स में प्रॉफिट वाली फिगर पर है और एक ने अपना प्रॉफिट बनाया, जब बेचा है कॉस्ट से निकाला है, तो ये जो प्रॉफिट है ये भी तो अनरियलाइज्ड है, क्योंकि ग्रुप एक है, तो यहाँ आप इसमें प्रॉफिट नहीं बना सकते। अगर बनाया है तो उसको रिवर्स करना पड़ेगा। लेकिन इसमें एक और जो प्रॉब्लम आएगी वो ये होगी कि जिसने ख़रीदी है वो उसको डेप्रिशिएट करेगा उसी प्राइस पर, यानी जितने में ख़रीदा है उसी प्राइस पर डेप्रिशिएट करेगा। जब वो उस प्राइस पर डेप्रिशिएट करने जाता है तो ऑब्वियसली डेप्रिसिएशन की फिगर जो है बड़ी होगी, लेकिन असल में तो ग्रुप की फिगर कम होनी चाहिए जो कि जो ओरिजिनल प्राइस है उसकी। तो इसलिए हमें दो एडजस्टमेंट करना पड़ेंगी, यानी उसका प्रॉफिट भी कम करना पड़ेगा और फिर जो डेप्रिसिएशन एक्सेस चार्ज हुई है उसको भी रिवर्स करना पड़ेगा। जैसे मैंने शुरू में कहा कि ये जो एडजस्टमेंट्स हैं ये इतना सिंपल नहीं है, बल्कि डिपेंड करेगा कि how these adjustment are going to be taken care, क्योंकि हर क्वेश्चन में आप देखिएगा कि मुख्तलिफ एडजस्टमेंट्स आती हैं और एडजस्टमेंट की कोई लिमिट भी नहीं है। मैं आपको बता दूं, हम फाइनल अकाउंट्स बनाते हैं ना towards the year end, number of adjustment हमें डालना पड़ती है, और कुछ एडजस्टमेंट तो बस हम कंपनी के फिगरों को ऊपर नीचे करने के लिए भी डाल देते हैं, विच इज़ रॉन्ग बेसिकली। लेकिन जो जेन्युइन एडजस्टमेंट्स हैं वो हमें डालना ही पड़ेंगी। तो इस केस में भी ग्रुप की रिक्वायरमेंट है कि अगर आपने नॉन करंट एसेट सेल किए हैं तो उसमें जो अनरियलाइज प्रॉफिट है, एसेट कैंसिल नहीं होंगे याद रखें, लेकिन उसमें जो प्रॉफिट का पोर्शन है वो कैंसिल हो जाए, क्योंकि एसेट तो वहाँ भी थे अब यहाँ आ गए हैं, लेकिन उसके पास जो प्रॉफिट का हिस्सा है उसको रिवर्स करेंगे। इसी तरह डेप्रिसिएशन जो है उसको भी एडजस्ट करेंगे। Thank you very much.